Hello students, today in this video we are going to read your chapter 5 The Snake and the Mirror. Class ninth English का ये पांचवा चैप्टर है जिसको कि हम इस वीडियो में पढ़ने जा रहे हैं, जिसकी स्टोरी को हम पढ़ेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग हास्यास्पद एक कहानी है, मज़ा आ जाएगा आपको सुन करके। कहानी का नाम है the snake and the mirror, सांप और दर्पण। आपने कभी देखा नहीं होगा कि आदमी तो कांच में देखता ही है, दर्पण में अपनी शक्ल देखता है, कंघी करता है, परंतु सांप भी कभी दर्पण में देख करके किस प्रकार मोहित होता है। चलिए इस कहानी में हम देखेंगे। बहुत ही रहस्यमय इंटरेस्टिंग कहानी है the snake and the mirror. इसके पहले दो प्रश्न आते हैं कहानी से पहले, जो कि आपको कहानी के बारे में कुछ इंट्रोड्यूस करेंगे। Do you like to look at yourself in the mirror? क्या आपको दर्पण में देखना अच्छा लगता है? कांच में देखना अच्छा लगता है आपको? What do you think about at such times? ऐसे समय आपके मन में क्या विचार आते हैं? Have you ever seen a dog, a cat or a bird look into a mirror? क्या आपने कभी किसी कुत्ते, बिल्ली या किसी पक्षी को कांच में देखते हुए देखा है? नहीं देखा? What do you think it sees? आपके विचार में भी क्या देखते हैं? यदि वो देखते भी हैं तो क्या देखते हैं? कई बार हम देखते हैं घरों में कांच लगे रहते हैं, पक्षी चिड़िया आकर के कांच पर बैठ जाती है और कुटकुट करने लगती है। ऐसा कभी-कभी होता है। अब वो क्या सोचते होंगे ये तो वही जाने। Now read this humorous story about a doctor, a snake and a mirror. चलिए अब हम एक हास्यास्पद ह्यूमरस कहानी को पढ़ने जा रहे हैं, जो कि एक डॉक्टर, एक सांप और एक दर्पण की कहानी है। Let's start. Has a snake ever coiled itself round any part of your body? क्या कभी एक सांप ने आपके शरीर के किसी भाग के चारों ओर कॉइल्ड कुंडली मार करके डाली है, कुंडली मारी है कभी आपके शरीर पर? A full blooded cobra, all of us fell silent. एक बहुत बड़ा जिंदा काला नाग, वहां बहुत से लोग बैठे थे, हम सभी शांत हो गए जो लोग ये कहानी सुनने वाले थे। वहां की ये बात है। The question came from the homeopath. एक डॉक्टर हैं जो होम्योपैथ डॉक्टर हैं। ये एक प्रश्न होम्योपैथ डॉक्टर ने किया था कि क्या आपने कभी किसी सांप को अपने शरीर पर लपटे हुए देखा है? चारों ओर आपके सांप शरीर के चारों ओर लपटा है, कुंडली मारी है एक बहुत बड़े जिंदा काले नाग ने।
The topic came up when we were discussing snakes. जब ये विषय आरंभ हुआ तब हम सब सांपों की बातें कर रहे थे। We listened attentively as the doctor continued with his tale. जब डॉक्टर ने अपनी कहानी सुनानी शुरू की तो हमने उसे ध्यान से सुना, उसकी कहानी को बड़े ध्यान से सुना। It was it was a hot summer night. ये एक गर्मियों की रात थी। अबाउट टेन ओ क्लॉक, लगभग दस बज गए थे। I had my meal at the restaurant and return to my room. मैंने रेस्टोरेंट में अपना भोजन किया, खाना खाया और अपने कमरे में लौट आया। I heard a noise from above as I open the door. जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला उसी समय ऊपर से एक आवाज़ आई। The sound was a familiar one. Sound बहुत ही परिचित आवाज़ थी। One could say that the rats and I shared the room. कोई भी हम ये कह सकते थे कि चूहे और मैं कमरे में इकट्ठे रहते थे। ये मतलब है कि कमरे में चूहे और बहुत ज़्यादा थे, तो जिस रूम वो रेस्टोरेंट का लिया था उसमें चूहे चहलकदमी कर रहे थे, तो वो जानता था, चिर परिचित आवाज़ थी कि चूहों की आवाज़ है। कमरे में इकट्ठे रहते थे। I took out my box of matches and lighted the kerosene lamp on the table. मैंने माचिस की डिब्बी निकाली और मेज पर रखे हुए मिट्टी के तेल का लैंप मैंने जला लिया। The house was not electrified. घर में बिजली नहीं थी। It was a small rented room. ये एक छोटा सा किराए का कमरा था। I had just set up medical practice and my earnings were meagre. मैंने अभी अभी डॉक्टरी की काम, डॉक्टरी का काम करना शुरू किया था और मेरी कमाई मीगर यानी बहुत कम थी। I had about sixty rupees in my suitcase. मेरे सूटकेस में लगभग साठ रुपए थे। Along with some shirts and dhoti. और उसमें सूटकेस में कुछ कमीज, कुछ शर्ट थी और कुछ धोतियाँ, धोती थी जो आदमी लोग पहनते हैं। I also possessed one solitary black coat which I was then wearing. और मेरे पास केवल एक काला कोट था जो उस समय मैंने पहन रखा था। I took off my black coat. मैंने अपना काला टोपा, काला कोट उतारा, white shirt and non so white vest and hung them up. अपनी सफ़ेद शर्ट को उतारा और बनियान जो सफ़ेद नहीं थी, गंदी थी, वेस्ट, और उनको टांग दिया।
I opened the two windows in the room. मैंने कमरे की दोनों खिड़कियाँ खोल दी। It was an outer room with one wall facing the open yard. ये एक ऐसा बाहर का वाला कमरा था जिसकी एक दीवार खुले मैदान के सामने थी। It had a tiled roof with long supporting gables that rested on the beam over the wall. इसकी छत पर टाइलें लगी हुई थी तथा इसकी जो कोनियाँ थी घर की, घर की छत की दीवार पर रखे बीम का सहारा लिए हुए थी। There was no ceiling, और उसमें अंदर की छत नहीं थी। आजकल घरों में सीलिंग लगा लेते हैं ना, अच्छी भड़कीली लाइट लगी रहती है, बड़ा अच्छा डिजाइन होता है, तो छत के नीचे सीलिंग लगा लेते हैं। तो आपके स्क्रीन पर एक तरह के घर दिख रहे हैं। कहानी में जिस घर की बात की गई है वो इसी तरह का एक घर है जिसमें कि ऊपर, अ, की जो छत है वो इस तरह की है जिस पर टाइल लगी हुई है। और ये जो आप हिस्सा देख रहे हैं, ये हिस्सा इसको गैबल बोलते हैं। ये गैबल का जो हिस्सा है किस प्रकार से तिरछा हिस्सा रखा रहता है छत का, तो यहाँ से लेके आप यहाँ तक देख सकते हैं। ये जो छत है यहाँ पर एक लकड़ी का बीम लगा रहता है, उस बीम के सहारे ये पूरी छत टिकी रहती है। तो जो लेखक घर की बात कर रहे हैं वो इसी तरह का एक घर है जिसकी छत पर टाइल लगी हुई है और जिसमें कि सीलिंग नहीं थी। There was a regular traffic of rats to and fro from the beam. और जो बीम था लकड़ी का छत पर ऊपर, उस पर इधर उधर रेगुलर रूप से चूहे चहलकदमी कर रहे थे। I made my bed and pulled it close to the wall. मैंने अपना बिस्तर लगाकर उसे दीवार के पास खींचा। I lay down but I could not sleep. मैं लेट गया पर सो नहीं सका। I got up and went out to the veranda for a little air. और मैं उठ कर के फिर बरामदे में कुछ हवा लेने के लिए चला गया। But the wind god seemed to have taken time off. परंतु ऐसा लग रहा था कि हवा के देवता ने छुट्टी कर ली थी। टेकन टाइम ऑफ यानी कि छुट्टी ले रखी थी या हवा बंद थी, हम भी कह सकते हैं। I went back into the room and sat down on the chair. मैं वापस कमरे में गया तथा कुर्सी पर बैठ गया। I opened the box beneath the table. मैंने टेबल के नीचे रखे बक्से को खोला। And took out a book, और उसमें से एक किताब निकाली, द मटेरिया मेडिका, जिसका नाम था मटेरिया मेडिका, उनकी डॉक्टरी की पढ़ाई की किताब थी। I opened it at the table on which stood the lamp and I and large mirror, a small comb lay beside the mirror. मैंने उससे किताब को उस टेबल पर रखकर खोला जिस पर कि एक लैंप था और उस एक बड़ा सा कांच दर्पण, अ, था वहाँ पर। दर्पण के बराबर में एक छोटा सा कंघा पड़ा हुआ था, कंघा रखा हुआ था।
One feels tempted to look into a mirror when it is near one. जब भी शीशे कांच के समीप कोई होता है तो उसको देखने का मन करता है। आज का सभी कोई, चाहे लड़का लड़की कोई भी आदमी हो, जो भी कांच के सामने जाता है तो मन करता है कि वो एक बार तो, एक झलक तो अपनी शक्ल देख ही ले कांच में। आई टुक अ लुक, तो मैंने भी एक बार देखा। In those days I was a great admirer of beauty. उन दिनों मैं सुंदरता का बड़ा प्रशंसक था। And I believed in making myself look handsome, और खुद को सुंदर दिखने में, हैंडसम दिखने में, अ, मेरा विश्वास था। मुझे लगता था कि मैं हैंडसम हूँ। I was unmarried and I was a doctor. मैं एक अविवाहित था, शादी नहीं हुई थी और एक डॉक्टर था। I felt I had to make my presence felt. मैं सोचता था कि मुझे अपनी उपस्थिति अनुभव करनी चाहिए। यानी कि कभी-कभी कुछ आदमी जो होते हैं वो खुद को ही इतना प्यार करते हैं कि उनको लगता है कि उनकी उपस्थिति, अ, उन्हें अनुभव होती है। I picked up the comb and ran it through my hair. मैंने कंघी को उठाकर अपने बालों में चलाया। And adjusted the parting so that it looked straight and neat. और फिर मैंने बालों को संवारा ताकि वो सीधे साफ सुथरे लगें। Again I heard that sound from above. और फिर से मैंने ऊपर वो आवाज़ सुनी, छत पर जो चूहे चहलकदमी कर रहे थे, जो मैं शुरू में आई थी आवाज़, वो फिर से सुनाई दी। I took a close look at my face in the mirror. मैंने अपने चेहरे को कांच में ध्यान से देखा। I made an important decision. और फिर मैंने एक महत्वपूर्ण निर्णय किया। I would shave daily, कि मैं रोज अपनी दाढ़ी बनाऊंगा। And grow a thin moustache to look more handsome. और थोड़ा सा सुंदर दिखने के लिए पतली पतली मूछें लगाऊंगा, विकसित करूंगा, मूछें भी मैं अपनी लगा, चालू करूंगा। I was after all a bachelor and a doctor. और आखिर मैं एक कुंवारा था और एक डॉक्टर था। बार बार वो डॉक्टर इस बात को कहता है, खुद को वो स्मार्ट सुंदर दिखाने की कोशिश करता है, वो बात कर रहा है अपने मन ही मन में। I looked into the mirror and smiled. मैंने दर्पण में देखकर देखा और मुस्कुराया। It was an attractive smile. ये एक आकर्षक मुस्कान थी। I made another earth shaking decision. और फिर मैंने एक और जमीन हिला देने वाला फैसला किया। I would always keep that attractive smile on my face. कि मैं हमेशा उस आकर्षक मुस्कान जो मेरी है उसको अपने चेहरे पर रखूंगा। टू लुक मोर हैंडसम, अधिक सुंदर दिखने के लिए और हैंडसम दिखने के लिए। I was after all a bachelor and a doctor too on top of it. आखिर मैं एक कुंवारा था और सबसे बढ़कर के तो मैं डॉक्टर भी था।
Again came that noise from above, और फिर से ऊपर से आवाज़ आई, जो बार बार वो नोटिस कर रहा है आवाज़ को। I got up, paced up and down the room. वो कहता है कि मैं उठा और फिर कमरे में इधर उधर चलने लगा। Then another lovely thought struck me, फिर एक सुंदर विचार मेरे मन में सूझा। I would marry, कि मैं शादी करूँगा। I would get married to a woman doctor who had plenty of money and a good medical practice. वो सोच रहा है कि मैं एक महिला डॉक्टर से शादी करूँगा जिसके पास बहुत सा पैसा हो तथा जिसकी डॉक्टरी बहुत अच्छी चल रही हो, प्रैक्टिस, मेडिकल प्रैक्टिस अच्छी चलती हो उसकी, ऐसी महिला से शादी करूँगा। She had to be fat. वो सोचता है कि उस महिला को थोड़ी मोटा भी होना चाहिए, उसे मोटी होना चाहिए। फॉर अ वैलिड रीजन, उसका एक उचित कारण वो सोचता है। If I made some silly mistake and needed to run away, she not, she should not be able to run after me and catch me. वो मोटी क्यों होनी चाहिए? क्योंकि वो सोचता है कि मैंने यदि कोई मूर्खतापूर्ण गलती कर दी और मुझे भागना पड़ा उससे, तो वो मेरे पीछे भाग करके मुझको पकड़ तो नहीं पाएगी। <coughs> With such thoughts in my mind, I resumed my seat in the chair in front of the table. और मन में इस प्रकार के विचार लिए मैंने टेबल के पास कुर्सी पर अपना स्थान ले लिया, बैठ गया फिर से कुर्सी पर। There were no more sounds from above. अब ऊपर से कोई आवाज नहीं आ रही थी। Suddenly there came a dull thud. तभी अचानक से एक धम्म की आवाज आई। As if a rubber tube had fallen to the ground. मानो तो एक रबड़ की नली जमीन पर गिरी हो। Surely nothing to worry about. निश्चित ही चिंता की कोई बात नहीं थी, क्योंकि उसे लगा कोई मोटा चूहा गिरा होगा, तो इसलिए वो कहता है। Even so I thought I would turn around and take a look. और फिर मैंने, फिर भी मैंने देखा, मुड़ करके देखना चाहा। No sooner had I turned than a fat snake wriggled over the back of the chair and landed on my shoulder. और जैसे ही मुड़कर देखा, एक मोटा सांप मेरी कुर्सी की पीठ पर टेढ़ा मेढ़ा चलता हुआ मेरे कंधे पर गिरा। The snake's landing on me and my turning were simultaneous. सांप का मेरे ऊपर गिरना और मेरा मुड़ना साइमल्टेनियस हुआ, दोनों कार्य एक साथ एक समय पर ही हुए। I didn't jump. मैं उछला नहीं। I didn't tremble, मैं लड़खड़ाया नहीं। I didn't cry out, नहीं चिल्लाया। There was no time to do any such thing, क्योंकि इस प्रकार कोई भी कार्य करने का तो समय ही नहीं था। The snake slithered along my shoulder and coiled around my left arm above the elbow. सांप ने मेरे कंधे से फिसलते हुए मेरी बाईं भुजा पर, लेफ्ट आर्म पर, कोहनी, एल्बो जिसको बोलते हैं, कोहनी पर कुंडली बना ली थी, कॉइल्ड कर लिया था, कुंडली बना के बैठ गया था मेरी कोहनी पर। The hood was spread out, सांप का जो फन था, हुड जिसको बोलते हैं, वो फैला हुआ था, फन फैला हुआ था। And its head was hardly three और फोर इंचेस फ्रॉम माई फेस, और उसका, आ, मे, उसका सिर जो हेड है, हुड उसका, फन उसका, मेरे चेहरे से मुश्किल से तीन या चार इंची दूर था। It would not be correct to say merely that I sat there holding my breath. केवल ये कहना ठीक नहीं होगा कि मैं अपनी सांस रोक कर बैठा, बैठा रहा। I was turned to stone, बिल्कुल मैं पत्थर बन गया। But my mind was very active, परंतु मेरा दिमाग बहुत सक्रिय था उस समय, सावधान था। The door opened into darkness, दरवाजा अंधेरे में खुलता था। The room was surrounded by darkness, कमरे में चारों ओर अंधेरा था। In the light of the lamp I sat there like a stone image in the flesh. और उस लैंप जो जल रहा था टेबल पर, उस लैंप के प्रकाश में मैं मांस में पत्थर की मूर्ति भांति बैठा था, यानी मैं जिंदा था पर मू-, मूर्ति बनकर के पत्थर की तरह बैठा था। I felt then the great presence on the creator of this world, और उस समय मुझे इस संसार और ब्रह्मांड के महान निर्माता की उपस्थिति का अनुभव हुआ। यानी ऐसे टाइम पे भगवान की बहुत याद आ जाती है, तो उसको भगवान याद आ गए। And universe, God was there, भगवान विद्यमान है। Suppose I said something and he did not like it, और मान लो मैंने ऐसा कुछ कह दिया जो उसे अच्छा नहीं लगा, सांप को अच्छा नहीं लगा। I tried in my imagination to write in bright letters outside my little heart the words O God. अपनी इमेजिनेशन में, कल्पना में मैंने बड़े ही ब्राइटली शब्दों में अपने छोटे से हृदय के बाहर शब्दों को लिखने का प्रयास किया, हे भगवान, ओ गॉड, क्या होगा।
There was some pain in my left arm. मेरी बाईं भुजा में कुछ दर्द हुआ लेफ्ट आर्म में। It was as if a thick leaden rod, no, a rod made of molten fire, was slowly but powerfully crushing my arm. मेरी भुजा में दर्द हुआ और ऐसा लगा जैसे एक मोटी शीशे की छड़ी, और शीशे की छड़ी नहीं, पिघली हुई आग की छड़ी धीरे धीरे परंतु जोर से मेरी भुजा को क्रश कर रही थी, कुचल रही हो मानो तो। The arm was beginning to be drained of all strength. What could I do? भुजा की सारी शक्ति बाहर निकलने लगी। What could I do? मैं क्या कर सकता था? At my slightest movement the snake would strike me. मैं यदि मैं हल्का सा भी हिला तो सांप मुझे काट लेगा। Death lurked four inches away. मृत्यु जो है, मौत चार इंच दूर पर ही घात लगाकर खड़ी थी। Suppose it struck, what was the medicine I had to take? मान लो कि यदि काट लेता है सांप तो मुझे क्या दवाई लेनी पड़ेगी? There were no medicine in the room. कमरे में दवाई नहीं थी। I was but a poor, foolish and stupid doctor. मैं तो एक छोटा सा मूर्ख डॉक्टर था। प्रैक्टिस अभी अभी शुरू ही की थी, ज़्यादा आता भी नहीं था। I forgot my danger and smiled feebly at myself. और मैं अपना खतरा भूल गया और अपने ऊपर हल्का सा हंस दिया। जब आदमी को लगता है कि वो खुद इतना कमज़ोर है तो अपने आप पे भी उसको हंसी आने लगती है। It seemed as if God appreciated that. मानो तो ये बात जब मैंने महसूस की कि मैं तो छोटा मोटा डॉक्टर हूँ, मैं तो कुछ भी जानता भी नहीं ये सब बातें, तो ऐसा प्रतीत हुआ जैसे भगवान ने इस बात को सराहा, अप्रिशिएट किया। The snake turned its head. सांप ने अपना सिर मोड़ लिया। It looked into the mirror, और वो अब शीशे में, कांच में अपनी परछाई देखने लगा। एंड सॉ इट्स रिफ्लेक्शन, और अपनी परछाई देखी उसने। I do not claim that it was the first snake that had ever looked into a mirror. मैं ये दावा नहीं करता, ये क्लेम नहीं करता कि ये पहला सांप रहा होगा जिसने शीशे में कभी अपनी परछाई देखी होगी। But it was certain that the snake was looking into the mirror. परंतु ये तो निश्चित था कि सांप शीशे में देख रहा था। Was it admiring its own beauty? क्या वो अपनी सुंदरता की प्रशंसा कर रहा था? Was it trying to make an important decision about growing a moustache? क्या वो मूछों को बढ़ाने का महत्वपूर्ण निर्णय लेने का प्रयत्न कर रहा था? यानी इस समय भी उसके मन में, लेखक के मन में मजाक सूझ रहा है, वो सोच रहा है कि कांच क्या दिख रहा है, सांप क्या दिख रहा है कांच में, भाई क्या अपनी मूछें बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, निर्णय कर रहा है कि मैं मूछें बढ़ा लूं।
और using eye shadow and mascara और wearing a vermilion spot on its forehead या फिर अपने सुंदरता प्रसाधन के जो सामान होते हैं, अपनी आई शेडो बढ़ा रहा, आई शेडो बढ़ा रहा है, या आँखों का श्रृंगार मस्कारा लगाने की सोच रहा है, या अपने मस्तिष्क पर वर्मिलिन सिंदूर की बिंदी लगाने के बारे में सोच रहा है। तो ये सब बातें वो सोचने लगा जब कांच शीशे में देख रहा था। आप देख सकते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर कितने अच्छे से सांप अपनी सुंदरता को निहार रहा है। I did not know I did not know anything for certain मैं निश्चित रूप से कुछ भी मुझको पता नहीं था। What sex was this snake उस सांप का सेक्स क्या था? Was it male or female ये सांप का लिंग क्या था? नर था या मादा था? मेल था या फीमेल था सांप वो? वो सोच रहा है। आई मुझे नहीं पता क्या था। I will never know for the snake unwound itself from my arm and slowly slithered into my lap पर मुझे कभी पता नहीं चलेगा क्योंकि सांप ने मेरी भुजा से अपनी कुंडली खोली और धीरे धीरे वो रेंग कर मेरी लैप गोदी में आ गया। From there it crept on to the table और फिर वहाँ से वो मेज पर, टेबल पर कांच की ओर चला गया सरकते हुए and move towards the mirror perhaps it wanted to enjoy its reflection at closer quarters शायद वो नज़दीक से अपनी प्रतिबिंब का आनंद लेना चाहता था, कांच के नज़दीक जाकर के खुद को देखना चाहता था closely I was no mere image cut in granite मैं केवल ग्रेनाइट पत्थर में कटी हुई मूर्ति में, मूर्ति नहीं था। I was suddenly a man of flesh and blood अचानक से जैसे ही सांप मेरे यहाँ से हटा तो मुझे फुर्ती आ गई। मैं हाड़ मांस का व्यक्ति बन गया फ्लैश एंड ब्लड आ गया। Still holding my breath I got up from the chair और अपनी सांस को रोके हुए मैं कुर्सी से खड़ा हुआ। I quietly went out through the door into the veranda और मैं चुपचाप दरवाजे से होकर बरामदे में गया। From there, I leapt into the yard and ran for all I, all I was worth. और वहाँ से मैं उछल करके आँगन में गया तथा पूरी शक्ति से ताकत से जितना भाग सकता था उतनी तेजी से भागा। Phew each of us heaved a sigh of relief. आह हम में से प्रत्येक ने सुख की सांस ली। जो लोग वहाँ बैठे थे इस कहानी को सुन रहे थे, जब ये कहानी शुरू हुई तो जो लोग बैठे थे उनको बड़ी सांस की महसूस हुई रिलीफ कि चलो ये सांप से बच गया, ये कहानी जो सुना रहा है ये सांप से बच गया। तो each of us heaved a sigh of relief हम में से प्रत्येक ने सुख की सांस ली। समबडी आस्क्ड तो हम में से जो कहानी सुन रहे थे उन्होंने किसी से किसी, किसी ने पूछा डॉक्टर से, doctor is your wife very fat? Doctor क्या तुम्हारी पत्नी मोटी है?
No, the doctor said. नहीं, डॉक्टर ने कहा नहीं। गॉड विल्ड अदरवाइज, भगवान की दूसरी इच्छा थी। My life companion is a thin reedy person with a gift of a sprinter. मेरी पत्नी जीवन साथी जो है बहुत ही पतली और स्प्रिंटर की तरह है, तेज भागने वाले गुण हैं उसमें, दुबली पतली है। समवन एल्स आस्क्ड, किसी और दूसरे व्यक्ति ने पूछा, doctor when you ran did the snake follow you? Doctor जब तुम भागे तो क्या सांप ने तुम्हारा पीछा किया? द डॉक्टर रिप्लाइड, तो डॉक्टर ने जवाब दिया, I ran and ran till I reached a friend's house. उसने कहा डॉक्टर ने कि मैं तब तक भागता रहा जब तक कि मैं अपने दोस्त के घर नहीं पहुंच गया। Immediately I smeared oil all over myself and took a bath. और फिर मैंने अपने सारे शरीर पर तेल लगा करके मैं स्नान किया मैंने। And I change into my fresh clothes, और फिर मैंने नए कपड़े पहने। The next morning at about 8:30 I took my friend and one और two others to my room to move my things from there. और फिर अगले दिन मैं लगभग साढ़े आठ बजे अपने मित्र और एक दो लोगों को लेकर के कमरे से सामान हटाने गया अपना, क्योंकि उस रात तो हिम्मत ही नहीं थी कि सांप के डर से वो आ जाए। But we found we had little to carry, परंतु वो कहता है पर ले जाने के लिए तो कुछ भी नहीं मिला। Some thief had removed most of my things, किसी चोर ने कमरा साफ कर दिया था रात में। The room had been cleaned out, पूरी तरीके से कमरा साफ हो गया। But not really, the thief had left behind one thing as a final insult, परंतु वास्तव में नहीं, क्योंकि चोर अपने पीछे अपमान के रूप में, इंसल्ट के रूप में एक आखिरी चीज छोड़ गया था भाई। अब वो क्या चीज थी पता है? What was that I asked, तो मैंने पूछा क्या चीज थी जो हम कहानी सुन रहे थे, हमने पूछा। तो डॉक्टर सेड, तो डॉक्टर ने कहा my vest the dirty one, मेरी वो बनियान, वो गंदी सी बनियान। The fellow had such a sense of cleanliness, कम से कम उसमें सफाई की इतनी समझ तो थी उस बदमाश में। The rascal could have taken it and used it after washing it with soap and water. गुस्से में कहता है डॉक्टर कि बदमाश उसको बनियान को ले जा सकता था, साबुन पानी में धो करके उसका उपयोग कर सकता था।
Did you see the snake the next day doctor? Doctor क्या तुमने अगले दिन सांप देखा? पूछा हमने। The doctor laughed. Doctor हंस गया, बोला I have never seen it since. It was a snake which was taken with its own beauty. ये एक ऐसा सांप था जो अपनी सुंदरता पर खुद ही मोहित हो गया था। तो ये आपकी कहानी हुई सांप का, दर्पण का और एक डॉक्टर की कहानी थी जो लोगों को उसने सुनाई। vaikom muhammad basheer के द्वारा लिखी गई कहानी है और वास्तव में ये कहानी मलयालम में वी अब्दुल्ला ने लिखी थी, जिसको कि ट्रांसलेट किया है vaikom muhammad basheer ने। तो कहानी बच्चों आपको अच्छी लगी होगी। M.P.english classes को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आपको और भी वीडियो चाहिए इस तरीके के तो वीडियो मिलते रहेंगे। तुरंत चैनल सब्सक्राइब करें। चैनल सब्सक्राइब करना बहुत ही सरल है। लाल कलर से सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा है, इसको आप टच करेंगे तो इसको टच करते ही ये वाइट कलर में बदल जाएगा। चैनल सब्सक्राइब हो चुका है। एक मोबाइल, एक वीडियो में आपको एक ही बार सब्सक्राइब करना है, बार-बार सब्सक्राइब हर वीडियो में नहीं करना है। फ्री है, सब्सक्राइब का कोई पैसा आपका नहीं लगना है। बगल में बेल आइकॉन दी है घंटी, इस घंटी को जरूर टच करें। इसको टच करते ही तीन ऑप्शन आएंगे, तो ऑल वाले ऑप्शन को आप दबाएं। इससे मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा वो तुरंत आपके मोबाइल पर बिना आपके इंतजार किए पहुंच जाएगा। सब्सक्राइब करने का, बेल आइकॉन दबाने का यही फ़ायदा है। और भी इस तरह के वीडियो आपको चाहिए तो हमारी प्लेलिस्ट हमने बना रखी है हर क्लास की, उसमें आप ग्रामर का, टेस्ट का, ऐसे लेटर जो भी आपको चाहिए वो सारे वीडियो आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। आप एंजॉय करें, पढ़ाई करें। एग्जाम के लिए आपकी सफलता के लिए हमारा बधाई। हाँ, thank you पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका।